गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है एक्सपेरिमेंट्स ऑफ मेंडल। मेंडल जिन्हें कि हम फादर ऑफ जेनेटिक्स भी बोलते हैं, इन्होंने अपना काम किया पी प्लांट से। पी प्लांट को ही सेलेक्ट किया इन्होंने और अपने एक्सपेरिमेंट्स पी प्लांट पे, और उसके बाद इन्होंने बेसिक, ये एक्सपेरिमेंट्स करने के बाद इन्होंने बेसिक लॉज दिए जेनेटिक्स के, जो कि आज तक हम फॉलो करते हैं। तो जो पी प्लांट है इन्होंने क्यों चूज़ किया? क्योंकि उसमें ये सब कैरेक्टर्स पाए जाते हैं। सबसे पहले जो पी प्लांट है ये एनुअल है, इसलिए ये बहुत से, और साथ में ये बहुत से इंडिविजुअल्स एक साथ बना देता है। इसकी जो लाइफ साइकिल है वो बहुत छोटी है, तो हमें बहुत सी जनरेशन जो हैं कम टाइम में स्टडी करने को मिल जाती हैं, तो रिजल्ट्स जो हैं वो बहुत जल्दी जल्दी आ, मिल जाते हैं। ये प्लांट बाइसेक्सुअल है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बाइसेक्सुअल है। बाइसेक्सुअल होने की वजह से कि इसमें क्रॉस और सेल्फ पॉलिनेशन दोनों की ही पॉसिबिलिटी मिल जाती है, और ये पॉलीप्लॉइड नहीं है, ये डिप्लॉइड प्लांट है, तो इसमें भी जो कैलकुलेशंस हैं वो इजी हो, हो जाती हैं। Then इसके बाद इनमें बहुत से कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हमें मिलते हैं, जैसे साइज़ का, सीड का, जो कि अभी हम आगे समझेंगे, और पॉड का। ये जो प्लांट्स हैं, पी प्लांट है, ये सेल्फ पॉलिनेटिंग प्लांट है, लेकिन इसमें अगर हम चाहें तो आर्टिफिशियल पॉलिनेशन भी कर सकते हैं, जो कि हाइब्रिडाइजेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हाइब्रिडाइजेशन अगर हमें करना है तो हम क्रॉस पॉलिनेशन हमें चाहिए, और क्रॉस पॉलिनेशन भी यहाँ इजीली हो जाती है क्योंकि सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी फैक्टर यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता। इसके बाद यहाँ पे प्योर लाइंस पाई जाती हैं, जो कि हमारे इन, इन एक्सपेरिमेंट्स के लिए इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे सेल्फ फर्टिलाइजेशन है, और जैसा कि मैंने बताया सेल्फ इनकॉम्पेटिबिलिटी नहीं है, और रेसिप्रोकल क्रॉसेस भी यहाँ पे पॉसिबल है। तो इन सब कैरेक्टर्स की वजह से जो मेंडल थे, इन्होंने पी को सेलेक्ट किया और पी के साथ उनको बिल्कुल डिज़ायरेबल रिजल्ट्स जो हैं वो मिल गए। अगर हम कंट्रास्टिंग कैरेक्टर स्टडी करें जो कि पी में पाए जाते हैं और जिनको मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट्स के लिए यूज़ किया, वो हैं ये सेवन कैरेक्टर्स। पहला है plant height, then second is position of flower, third is colour of seed coat, then colour of cotyledons, colour of pod, form of pod and shape of seed. तो हम देखते हैं क्या क्या इसमें कैरेक्टर्स हैं। एक तो है प्लांट की हाइट, दूसरा सीड, सीड के कैरेक्टर्स, पोजीशन फ्लावर की, और फिर पॉड के कैरेक्टर्स। पॉड मतलब फली, फली के कैरेक्टर्स। तो सबसे पहले हम हाइट देखें तो हाइट में दो कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स होते हैं। कुछ प्लांट्स लंबे होते हैं, कुछ छोटे होते हैं। लंबे जो है पाँच छः फीट हाइट के हो सकते हैं और ड्वार्फ जो है एक फीट हाइट से भी कम के। पोजीशन जो है एक्सिलरी हो सकती है या टर्मिनल हो सकती है। सीड कोट जो है ये वाइट कलर के भी पाए जाते हैं, ग्रे कलर के भी पाए जाते हैं। जो कॉटिलिडन्स हैं येलो भी है, ग्रीन भी हैं। जो पॉड का कलर है, फली का कलर, ये ग्रीन भी पाया जाता है, येलो भी। फॉर्म जो शेप है पॉड की, फली की, वो इन्फ्लेटेड हो सकती है, कंस्ट्रक्टेड हो सकती है और जो शेप है राउंड और रिंकल्ड है। अगर हम इसकी डायग्राम में देखें तो ये जो हमारा पौधा है, प्लांट है पी का, वो ऐसा दिखता है और जो उसकी फली है वो ये है, उसके अंदर ये सीड्स पाए जाते हैं। तो हम देखें जैसे शेप है, शेप तो ये राउंड हो गई, ये हो गई wrinkled. Colour yellow green colour हमें देख सकते हैं। सीड कोट कलर, एक तो कलर है कॉटिलिडन का, दूसरा कलर है सीड कोट का। उसके बाद पॉड, फली अगर हम देखें तो एक फली की शेप इन्फ्लेटेड ऐसी हो सकती है या फिर कंस्ट्रक्टेड इस टाइप की हो सकती है, कलर ग्रीन या yellow. Then comes position of flower. Flower की पोजीशन देखिए ये है, ये जो हमें पॉट दिख रहा है ये फ्लावर से बना है, तो ये एक्सिलरी पोजीशन हो गई और ये यहाँ पे ये टिप पे हो गई टर्मिनल पोजीशन। और देन हाइट, हाइट जो है मैंने बताया आपको छः सात फीट तक चली जाती है टॉल प्लांट की और छोटे ड्वार्फ प्लांट की एक फीट से कम की है। मेंडल ने जो क्रॉसिंग टेक्निक की है उसमें क्या किया कि जो पी था ये सेल्फ पॉलिनेटिंग प्लांट है, लेकिन इसमें क्योंकि क्रॉस पॉलिनेशन भी हो सकता है तो उन्होंने क्रॉस पॉलिनेशन किया। क्रॉस पॉलिनेशन करने के लिए उन्होंने एंथर्स को, सेल्फ पॉलिनेटिंग फ्लावर है तो उसमें जैसे ही स्टिग्मा और एंथर मैच्योर होंगे फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। तो उन्होंने फ्लावर की मैच्योरिटी से पहले एंथर्स को वहाँ से हटा दिया। जब एंथर्स को हटा दिया तो मेल गैमीट वहाँ से हट गया। ऐसी फ्लावर को जहाँ से कि एंथर्स को हटा दिए जाते हैं, ऐसे फ्लावर्स को हम कहते हैं, इस प्रोसेस को हम कहते हैं इमेस्क्यूलेशन। तो इमेस्क्यूलेटेड फ्लावर्स को उन्होंने बैग कर दिया, जो स्टिग्मा थी वो रिसेप्टिव होने से पहले उन्होंने उसके ऊपर वहाँ से एंथर्स तो हटा दिए और इसको बैक कर दिया, इसलिए ताकि कोई बाहर से एंथर आके वहाँ पे पॉलिनेशन ना कर दे। उन्होंने बैग इसलिए भी किया कि वो अपने हिसाब से डिज़ायर्ड पोलन से उस स्टिग्मा पे पॉलिनेशन कर पाए। तो उन्होंने क्या किया, इमेस्क्यूलेट किया, इमेस्क्यूलेशन किया फ्लावर का, और फिर अपने चाहने वाला जिस भी फ्लावर से उनको क्रॉस पॉलिनेशन कराना था वहाँ से उन्होंने पोलन कलेक्ट किया और उसको डस्ट कर दिया स्टिग्मा पे इमेस्क्यूलेटेड फ्लावर के। और जो स्टिग्मा है उस टाइम पे रिसेप्टिव होनी चाहिए, जब डस्ट करते हैं तो मैच्योर होनी चाहिए और जो पोलन ले रहे हैं वो भी मैच्योर होने चाहिए। तो आपस में जब ये पॉलिनेशन होगा तो फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन के बाद नया सीड बनेगा। ये जो नया सीड होगा ये क्रॉस पॉलिनेशन की वजह से हुआ है, दो अलग अलग डिज़ायर्ड कैरेक्टर्स को मिलाने के लिए किया उन्होंने। उसके बाद हर एक जो सेवन कैरेक्टर्स मैंने अभी ऊपर बताए, हर एक कैरेक्टर के साथ उन्होंने ये सब, ये प्रोसेस किया। और उसके बाद उन्होंने एक टाइम तो जैसे अगर टॉल प्लांट को उन्होंने मेल बनाया तो सेकंड टाइम उन्होंने साथ में ही टॉल प्लांट को फीमेल भी बनाया, मतलब दोनों टाइप से उन्होंने इसको किया। अगर एक का स्टिग्मा यूज़ किया टॉल का तो पोलन ग्रेन यूज़ किए ड्वार्फ के, उसके बाद स्टिग्मा लिया ड्वार्फ का और पोलन लिए टॉल के, तो इनको हम कहते हैं रेसिप्रोकल क्रॉसेस। रेसिप्रोकल क्रॉसेस भी उन्होंने यूज, यूज़ की इस एक्सपेरिमेंट में और उनको रिजल्ट्स जो है वो सेम मिले। जो पॉपुलेशन मिली जब पहले हाइब्रिडाइजेशन क्रॉस पॉलिनेशन जब किया कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स का, तो जो फर्स्ट जनरेशन मिली उसको कहा गया F one, first filial generation. जो एफ वन प्लांट्स, जो प्रोजेनी थी एफ वन प्लांट्स से जो हमें सीड मिले उनका सेल्फ फर्टिलाइजेशन किया गया और उसको कहा गया F two, F two. F two जो है उसके बाद F three, next generation F four भी उन्होंने ऑब्टेन की। और जो उनके रिजल्ट्स आए, जो उनको, अ, सीड्स मिले, उनको जब उन्होंने फिर ग्रो करके जब देखा तो उनको अलग-अलग क्रॉसेस में अलग-अलग रिजल्ट्स मिले। जैसे अगर उन्होंने टॉल और ड्वार्फ प्लांट को जब उन्होंने कंबाइन किया कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स को क्रॉस पॉलिनेशन के द्वारा, तो उन्होंने सोचा कि मुझे बीच की साइज़ के हाइट के जो है प्लांट्स मिलेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उन्हें सब लंबे मिले या किसी में उनको सीड्स कलर है तो उनको एक ही जैसे सीड मिले एफ वन में, और एफ टू में वो जनरेशन्स, वो नंबर जो है वो बदल गया। तो इन सब स्टडीज़ से जब उन्होंने एक कैरेक्टर को कंसीडर किया तो उसे उन्होंने कहा मोनोहाइब्रिड क्रॉस, और जब दो कैरेक्टर्स को मोनोहाइब्रिड, जब उन्होंने, अ, एक कैरेक्टर को किया तो उसे उन्होंने कहा मोनो हाइब्रिड, और जब उन्होंने दो को किया, दो कैरेक्टर्स को कंसीडर किया तो उसे उन्होंने कहा डाई हाइब्रिड। इसी तरह से तीन और चार को उन्होंने ट्राई हाइब्रिड। तो दो कैरेक्टर, एक कैरेक्टर हो गया, जैसे का केवल उन्होंने ये ले लिया, सीड शेप ले ली, राउंड और रिंकल्ड, केवल इसकी स्टडी की, इसी को ही कंसीडर किया, बाकी कैरेक्टर्स को उन्होंने नहीं देखा। अब टॉल और ड्वार्फ प्लांट है तो उन्होंने यही देखा कैरेक्टर। और डाई हाइब्रिड में उन्होंने क्या किया, दो चीज़ों को कंसीडर कर लिया, जैसे लेंथ को ले लिया और सीड की कलर को ले लिया, या सीड की शेप और कलर ले लिया। तो जब दो कैरेक्टर्स को, कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स को उन्होंने स्टडी किया तो उसको कहा डाई हाइब्रिड। और एफ टू में उन्हें सब में अलग-अलग रेशियोज प्लांट की मिली, तो उन बेसिस पे मोनोहाइब्रिड और डाई हाइब्रिड के बेसिस पे उन्होंने तीन लॉज फॉर्मुलेट किए, जिनका नाम है law of dominance, law of segregation and law of independent assortment. तो ये जो लॉज हैं इनको हम नेक्स्ट, अ, टॉपिक में समझेंगे, साथ में हम समझेंगे मोनोहाइब्रिड और di hybrid cross. Thank you बच्चों।